असलाम अलेकुम दोस्तों यदि आप कुईत में रहते हो और कुईत के इमतरीन कबरों से में सब आके पहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना इसको पूरा देखिए चैनल पे नहीं हूँ या फिर पहली बार आया हूँ चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आकन को प्रेस कर ल दोस्तों चल रहा था जिसका फाइनल मैच भी खेला गया इराक और ओमान के बीच में जिसमें इराक को हराकर ओमान ने जीत हासिल की वहीं पर दोस्तों दुरगटना भी घटी जहां पर भगदल मचा एक सक्ती महां पर मौत भी हुई पर दोस्तों को लगार अच्छा खबर तो जो भी कुएटी लोग यदी राक में रुखना चाते हैं घूमने के जगाशड़ जाना चाते हैं वो जा सकते हैं कुछ दीनों गले साथी उनके वीजा को एक्सटेंट कर दिया गया अगली खबर दोस्तों जो आ रही हो को युंदी जाजेसन को लेकर आ रही होग तो स और वहाँ पे कुएतियों को डाला जाएगा तो साथियों कुएती जाजेशन के वज़ए से आपको पता ही होगा हरे कंट्री में दो पाटियां होती एक जीत्ती है वो एक दूसरी हर्ती जो है वो तो साथियों कुएत में बहुत सारे इंपीस के तरब से इसका सपोर्ड भी किया जारा कि कुएती जाजेशन किया जाए और बहुत सारे लोगों के तरब से इसका विरोध भी किया जारा क्योंकि दोस्तों बिना कोई वजा के बिना कोई नोटिस के वहाँ पे एक्सपार्ट लोगों को कुएत से निकाल दिया जा रहा है और वहाँ पे कुएतियों को डाला जा रहा है तो दोस्तों जहां तक मुझे तो यह लगता है यह पूरी का पूरा गलत है क्योंकि बिना किसी वज़ा के बिना कोई मतलब नौकरी उनको दिये वे निकाल देना यह तो बहुत ही गलत होता है तो इसी को लेकर दोस्तों वहाँ पे बातचीत काफी जादा की जारी है अगली अपडेट की और सात्यों चलते हैं अगली ख़बर दोस्तों जो आरे सात्यों आप लोगो पता है कि क्वेट में ठंड काफी जादा बढ़ गई है मौसम काफी जादा चेंज हो गया है तो वहां के मिनिस्ट्री के तरफ से ये बताया गया है कि क्वेट में टेंपरेचर घटने के वज़य से वहाँ पे एक कोईले का बहुत ही जादा क्वेट में इस्तामाल किया जाता है क्वेट में इसको क्वेट करने के लिए कर रहा है और गैस जांदर जमा होने को यसे किसी की जान भी जा सकती है तो ये मिनिश्टी के तरफ से कल के दिन दोस्तों एनॉस्मेंट की गई साथियों मैं जो भी खबरे आपको बताता हूँ यदि आपको कभी भी को यसे तगर डॉट होता है खबरों को लेकर तो आप अरफ टैम्स को ओफिसल वेबसाइट को खोल के वहाँ से खबरों को डिटेल में आप पढ़ सकते हो वहाँ पे फर्क ये होता है कि वहाँ पे इंग्लीस में लिखी होती ही मैं आपको हिंदी उर्दू में बताने की में कोसिस करता हूँ अगली जो खबर दोस्तों आरी बहुत भी बड़ी खबर है दोस्तों बहुत भी दुरघटना घट सक्तिती पर ऐसा हुआ नहीं है UA की कोस्टल लाइन में यानि दुबए के कोस्टल लाइन में और ओमान के समुंदरी इलाके में कल के दिन यानि कल साम में हूपम के जटके को मैसूस किया गया यहां 2.1 मेयरी Dharma के स्पिर में जुकम के जटके को मैसूस किया गया है पर दोस्तों इसमें रहत की खबर यह है कि अभी तक दोबारा फिर ऐसा कोई जटका नहीं मिला है पर सभी को साधान आने के लिए कहा गया है और अच्छी कबर इसमें ये भी है कि कोई हताहात होने की दोस्तों यह चापे मारी की गई लगबब 9 गैमलर को वहाँ पर गिरफतार किया गया है बताया दोस्तों यह जा रहा कि जली बल सुएक एरिया में 9 एक्सपर्ट को गिरफतार किया गया जो एक हॉस में रहते थे और वो money laundering का भी काम करते थे और playing card यानि जुव वगेरा भी खेलवाते थे खेलते थे जिसके बाद साथ वो किसी के दोवारा complain किया गया था तो complain के ही तहट उन सभी लोगों को फरवान जली बल सुएक एरिया के apartment से सभी को 9 सक्स को गिरफतार कर लिया गया है सभी के सभे ACI expert हैं और सभी को दोस्तों गिरफतार करके deport कर दिया जाएग तो ये कुछ खबरे थी कुछ अब्डेट्स थी जो की कुएट से आ रहे थी मैंने अब तक share किया उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी हो मिलते दोस्तों नेक्स वीडियो पे तब तक लिए ख्याल लगे वीडियो देखने के लिए सुक्रिया जाहिन अल्ल कॉल बगिस और टेक क्यर